जहां एक तरफ खुशी कपूर, सुहाना खान, अनन्या पांडे और जाह्नवी कपूर बॉलीवुड में अपना डेब्यू भी कर चुकी हैं, तो अगर वही बात करें kajol की बेटी Nysa Devgan की, तो वो इन दिनों काफी ज्यादा चर्चा में है। उनके चर्चा में रहने की वजह क्या है, आइए जानते हैं। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Manoranjan B में। बॉलीवुड और टीवी से जुड़ी हर अपडेट आपको मिलेगी सिर्फ यही। जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि सभी स्टार अपने बच्चों को बॉलीवुड में डेब्यू कराने के लिए इन दिनों काफी मेहनत कर रहे हैं और अपने बच्चों से भी करवा रहे हैं। वहीं अगर बात की जाए kajol की, तो kajol इन दिनों काफी ट्रोल हो रही हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि उनके ट्रोल होने के पीछे क्या रीजन है, तो चलिए बताते हैं। दरअसल जहां एक तरफ सुहाना, जाह्नवी और बाकी स्टार किड बॉलीवुड में डेब्यू या फिर सफल होने के लिए इतनी ज्यादा मेहनत कर रहे हैं, तो वहीं अगर बात की जाए Nysa Devgan की, तो उन्होंने अपना सोशल मीडिया अकाउंट यानी कि इंस्टाग्राम अकाउंट भी प्राइवेट कर रखा है। ना ही सोशल मीडिया अकाउंट पर Nysa Devgan के ज्यादा फॉलोअर्स हैं क्योंकि उनका अकाउंट प्राइवेट है। बस इसी बात को लेकर kajol इन दिनों काफी ट्रोल हो रही हैं। हाल ही में kajol ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर Nysa Devgan के फोटोशूट के कई खूबसूरत पिक्चर पोस्ट किए, जिसके बाद kajol से उनके फैंस पूछने लगे कि जब Nysa Devgan का खुद का एक इंस्टाग्राम अकाउंट है तो उनके फोटोशूट के पिक्चर आप अपने अकाउंट पर क्यों पोस्ट करते हो। Nysa Devgan अब बड़ी हो चुकी हैं और वो अपने अकाउंट को खुद हैंडल कर सकती हैं, लेकिन फिर भी kajol उनके फोटोशूट के पिक्चर अपने ही अकाउंट पर पोस्ट करती हैं और अपनी बेटी के अकाउंट को उन्होंने प्राइवेट कर रखा है। जब भी किसी बड़े ब्रांड का कोलेबोरेशन Nysa Devgan के लिए आता है तो वो फोटोशूट कराकर kajol अपने अकाउंट पर ही अक्सर पोस्ट करती नजर आती हैं। यही बार बार रिपीट करना kajol को भारी पड़ गया और इस बार kajol के फैंस ने उन्हें रिमांड पर ले लिया और बुरी तरह से ट्रोल करने लगे। kajol के फैंस का कहना है कि या तो आप उनके अकाउंट को प्राइवेट रहने दीजिए तो फिर आप अपने अकाउंट पर भी उनके फोटोशूट के पिक्चर पोस्ट मत कीजिए या फिर उनके अकाउंट को भी पब्लिक कराइए। हालांकि अभी तक ये क्लियर नहीं हुआ है कि Nysa Devgan बॉलीवुड में डेब्यू करेंगी या फिर उनकी फील्ड कुछ और है, लेकिन kajol की इस हरकत और Nysa Devgan के अकाउंट प्राइवेट की वजह से फैंस काफी नाराज हैं, जिसकी वजह से एक्ट्रेस kajol को काफी ट्रोल भी होना पड़ रहा है। हालांकि न्यासा के प्राइवेट अकाउंट का एक रीजन ये भी हो सकता है क्योंकि कई बार Nysa Devgan को उनके कलर की वजह से ट्रोल किया गया है, इसलिए kajol ना चाहती हूँ कि उनकी बेटी को फिर से ट्रोल किया जाए। पहले इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है कमेंट्स में जरूर बताइए। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।